दोस्तों, पुस्तकें मानव अवचेतन पर काफी गहरा प्रभाव डालती है। एक विचारशील व्यक्ति की बौद्धिक खुराक सिर्फ किताबों में ही निहित है। इन किताबों से ही इंसान का दिमाग अपने विविध आयामों को गढ़ता है, जो समाज में होने वाले सभी अच्छे बुरे हर क्रियाकलापों की प्रेरणा बनता है। लगभग हर महापुरुष या किसी भी प्रसिद्ध व्यक्ति का जीवन पुस्तकों से पूर्णतः प्रभावित रहा है। यदि आपको जीवन में कुछ विशेष हासिल करना है दोस्तों, तो निश्चित रूप से आपको कुछ खास करने की जरूरत होगी, पर स्पेशल करने की प्रेरणा किसी इंसान की तुलना में किताबें ज्यादा बेहतर तरीके से प्रदान करती है। हेलो दोस्तों, Gyan Manthan में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। मैं हूं सुबोध और दोस्तों आज हम आपके लिए अपने इस वीडियो में लेकर आए हैं उन नौ बेहतरीन चुनिंदा बुक्स के बारे में जो जामवंत की भांति आपके भीतर छिपे हनुमान को जगा देगी। तो चलिए फिर बतलाते हैं आपको इन नौ बेहतरीन किताबों के बारे में। दोस्तों, इन किताबों के बारे में बताने से पहले हम आप सभी को बतला दें कि इन सभी किताबों को खरीदने का लिंक हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर इन सभी बुक्स को खरीद सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। पहली किताब है दोस्तों थिन्क एन्ड ग्रो रिच। दोस्तों, आपके व्यक्तित्व को पूर्णतः विकसित करने में सक्षम नेपोलियन हिल के इस किताब की करीब सात करोड़ कॉपियां बिक चुकी है। इससे आप इस किताब की लोकप्रियता का अंदाजा लगा सकते हैं। दोस्तों, यह पुस्तक जीवन में सफलता के नियमों को सफलतापूर्वक पाठकों को सिखाने में कारगर है। दोस्तों, आपको इस बुक को पढ़ने से उन गलतियों का भी पता चलेगा जो आप अनजाने में करते हैं और इस वजह से आपकी सफलता भी बाधित होती है। इसका ओरिजिनल वर्जन उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में रिलीज किया गया था। दूसरी किताब है दोस्तों द सिकरेट। दोस्तों, रोहांडा ब्रियने की यह किताब पूरी दुनिया में खासा लोकप्रिय है। यह किताब दरअसल आपकी थिंकिंग की अद्भुत क्षमता के बारे में समझाती है कि आपके व्यक्तित्व में आपके चिंतन का गहरा प्रभाव पड़ता है। कुल मिलाकर यह आपको बेहद पॉजिटिव बना देगी। यह आपकी नकारात्मकता से होने वाले नुकसानों से भी पर्दा उठाती है। तीसरी किताब है दोस्तों रिच डैड पुअर डैड। दोस्तों, दुनिया में धन सबसे महत्वपूर्ण वस्तु है क्योंकि यही आपको समाज में सम्मान और प्रसिद्धि को असरकारक बनाए रखता है। इस पुस्तक में लेखक रॉबर्ट कियोसाकी ने बड़ी सहजता से वित्त प्रबंधन के सबसे प्रभावी तरीके बताए हैं। कई बार हम सब कुछ प्राप्त करके भी कुछ खास नहीं कर पाते। यह किताब आपको प्रबंधित करने में बहुत सहायक होगी, जिससे आप अपने सारे काम व्यस्त कर सकेंगे।
चौथी किताब है दोस्तों द अल्केमिस्ट. दोस्तों, महान साहित्यकार पाउलो कोएलो की यह किताब दुनिया की सबसे प्रेरणादायी किताब मानी जाती है। दोस्तों, यह किताब दुनिया की बेस्ट सेलिंग बुक भी रही है। यह जीवन जीने के संभावनाओं को टटोलने और जीवन से आनंद ग्रहण करने की प्रेरणा प्रदान करने वाली पुस्तक है। इस किताब का ये कालजयी उद्धरण आपको इसे पढ़ने के लिए मजबूर कर देगा। ना मैं अपने अतीत में जीता हूँ, ना अपने भविष्य में। मैं केवल वर्तमान में जीने में विश्वास रखता हूँ। अगर आप हमेशा अपने वर्तमान में ध्यान रखें तो आप एक खुशहाल शख्सियत होंगे। जिंदगी आपके लिए एक उत्सव की तरह होगी, एक भव्य त्योहार की तरह, क्योंकि जिंदगी वो पल है जिसे हम वर्तमान में जी रहे हैं। पांचवी किताब है दोस्तों शक्तिमान वर्तमान। दोस्तों, जर्मन मूल के कनाडियन लेखक एकहार्ट टोले द्वारा लिखी गई ये किताब द power of now का हिंदी रूपांतरण है। यदि आप हताश हैं या परिस्थितियों ने आपको कमजोर और लाचार बना दिया है तो एक बार इस किताब की प्रस्तावना अवश्य पढ़ें। ये आपको खुद के भीतर छुपी हुई ताकत का एहसास कराएगी, आपको एहसास कराएगी कि आप में वो सब कुछ है, बस उसे सही दिशा देने की दरकार है। इसलिए ये आपकी लाइब्रेरी में अवश्य होनी चाहिए। छठी किताब है दोस्तों लोक व्यवहार। दोस्तों, व्यवहारिक जीवन में आपने देखा होगा कि कई लोग बहुत बड़ी सफलता प्राप्त करते हैं, परंतु अपनी सफलता का राज वे अक्सर किसी को नहीं बताते। इस किताब में उनकी बड़ी सक्सेस का राज छिपा हुआ है। यह किताब डेल कार्नेगी ने how to win friends and influence people का हिंदी अनुवाद है। इस किताब में पब्लिक लाइफ मैनेजमेंट के सारे गुणों का कलेक्शन है, तो आप इस किताब को भी एक बार जरूर पढ़िएगा। सातवीं किताब है दोस्तों द हैबिट्स ऑफ हाइली इफेक्टिव पीपल. दोस्तों, आपने अपने जीवन में महसूस किया होगा कि बेहद असरदार लोगों की पर्सनालिटी में एक खास तरह का आकर्षण होता है जो उन्हें आम लोगों से खास बनाता है, परंतु वे लोग कैसे खास होते हैं और आप कैसे उनसे पीछे रह जाते हैं, इन सवालों का जवाब आपको कोई नहीं बताता। पर कोई बात नहीं, ये सारे जवाब आपको इस एक पुस्तक में मिल जाएंगे। दोस्तों, यदि आपको उन सरीखी प्रसिद्धि और पब्लिक का अट्रैक्शन चाहिए तो इस पुस्तक को एक बार अवश्य पढ़ें। आठवीं बुक है दोस्तों the monk who sold his Ferrari. दोस्तों, लाखों लोगों को मोटिवेट करने वाली रॉबिन शर्मा अपनी इस पुस्तक से सीधे आपकी भावनाओं को छूते हैं। किताब थोड़े दार्शनिक अंदाज में लिखी गई है जो आपके जीवन में फैले तनावों के बादलों को छंट जाने में मदद करती है। यह पुस्तक जीवन के प्रति आपके दृष्टिकोण को काफी हद तक बदल सकती है।
और नौवीं बुक है दोस्तों द मैजिक of thinking big. दोस्तों डेविड श्वार्ट्ज की सबसे बेहतरीन किताबों में से यह एक किताब पाठकों को बांध सा लेती है। आप सब कुछ हासिल कर सकते हैं, आप में सब कुछ है, बस इसके सही इस्तेमाल की आवश्यकता है। इस सकारात्मक विचारधारा को लेखक ने बड़े गूढ़ तरीके से इस किताब में स्पष्ट किया है, जो आपके जीवन में पॉजिटिवनेस का भंडार खोल देगी। तो दोस्तों यह थे उन नौ बेहतरीन किताबें जिन्हें हर मनुष्य को अपने जीवन में एक बार जरूर पढ़ना चाहिए। दोस्तों इन सभी किताबों की खरीदने की लिंक हमने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर इन सभी किताबों को खरीद कर पढ़ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आप सभी को हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे चैनल पर दी गई जानकारी पसंद आती है और आप ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो आप हमारे इस चैनल Gyan Manthan को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहिए, जानते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद।